कि यहां पर बहुत ही सिंपल सिंपल सा मेकप मैंने यहां पर किया हुआ है क्यूंकि डेली में ज्यादा है भी मेकप नहीं लगाना चाहिए तो किस तरीके से मैंने यह क्रिएट किया है इसके लिए चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो तो सबसे पहले मैं यहां पर इनिस फ्री का यह टोनर ले रही हूँ और इसको मैं अपने फेस पर रप्लाई करूंगी जेस्ट आफ्टर वाशिंग माइफ तो मैं इसको जंटली अप्लाई कर ले रही हूं अब इसको हम अच्छे से सूप जाने का वेट करेंगे इसके बाद मैं ये वाव का सीरम ले रही हूँ जो की है रेटनल फेस सीरम बहुत अच्छा सीरम है गाईज शादी के बाद जब मेरी स्किन बहुत जादा डैमिज हो गई थी क्योंकि बार-बार मेकप पे मेकप में लग इसके बाद इस सीरम ने मेरी स्किन को बहुत ही जल्दी रिपेर कर दिया है इसको भी हम जंटली रप करके अपलाए कर लेंगे इसके बाद मामा अर्थ की यह मैं ओईल फ्री फेस मॉइस्चर क्रीम ले रही हूँ यह बहुत ही अच्छा मॉइस्चर है तो हमेशा मॉइस्चर करना बहुत इंपॉर्डन्ट होता है उसके साथ ही लैक मेक थोड़ा सा ऐलोएरा जेल में यूज कर रही हूँ क्योंकि गर्मिया थोड़ी थोड़ी स्टार्ट हो गई है यहाँ पर तो इस वज़े से मैं यह एलोएरा जेल लीज कर रही हूँ ताकि मेरे स्किन को जो है थोड़ा सा थंड़क मिले इन दोनों को अच्छे से मिक्स करके हैं मैं अप्लाए कर लेंगे तो धूब बहुत कर लेंगे अपने प्रेस पर कि सनी स्क्रीन को अच्छे से अप्लाए करने के बाद लेक में का यह पर्फेक्ट रेडियंस डे क्री में अप्लाए कर रही हूँ ताकि पूरे दिन के लिए मेरे इसके नच्छे से से रहे इसके बाद मैं लैक में का यह पर्फेक्ट रेडियंस कॉम्पैक्ट पाउडर यहां पर अप्लाए कर रही हूँ अपने फेस पर इसके बाद बस मेरा जो फेस मेकप है डेली के लिए वह हो जाएगा डन तो इतना ही मेकप मैं यूज करती हूँ डेली में आफ्टर वैडिं की तो उस वजए से मैं ज्यादा मेकप अवाइड कर रहे हूं और अभी कहीं जाना भी नहीं है तो इतना मेकप आइधिंक की न्यू ब्राइड के लिए पर्फेक्ट रहता है तो फेस मेकप ड़न हो गया उसके बाद थोड़ा सा मैं आई मेकप यहां पर करूंगी तो बस थ थोड़ा सा काजल अपनी आखों में अप्लाए कर रही हूं कि इसके बाद यह 925 बाला लिप कलर लैट में का इस ताव पर अप्लाए कर रहे हूं अपने लिप्स पर इसके बाद यह 100 हागन की निशानी सिंदूर और हम सभी का प्यारा यह मंगन सूत्र तो गाइज यह है मेरा आफ्टर वैडिंग डेली मेकप रूटीन और मैं इस तरीके का मेकप डेली में करती हूं तो यह क्या है कि बहुत जदा हभी फील नहीं करवाता है और आप देखी सकते हैं कि मेरा लुक इतना अच्छा लग रहा है अगर आपको मेरा यह आफ्टर वैडिंग लुक पसंद आया हो तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए शेयर कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई